बहुत टाइम हो गया मैंने कोई भी एनिमे सिरीज देखे होगे लेकिन कुछ टाइम पहले मैंने एक एनिमे सिरीज देखी थी जो मुझे बहुत जादा पसंद आये थी मुझे comment में ही उनको series को suggest किया गया था उस anime series के बारे में बताया गया था हाँ title और thumbnail से आप समझ गए होगे मैं किसके बारे में बात करना वाला हूँ यानि कि the summer time rendering anime series के बारे में इस anime series में लगबग 25 episode है और 25 episode यानि ये पूरी जो story है इनी 25 episode में कतम हो जाती है इसका मतलब यह हुआ कि देखो इसका कोई second season नहीं आने वाला है अब आते हैं इस anime series की story के उपर देखो जादा कुछ नहीं बताऊँगा जैसे मेरे उपर इल्जाम लगता आ रहा है कि भाई आप spoiler देते तो मैं इसका बहुत अच्छे से ध्यान रखने वाला तो story शुरू होती है एक लड़का जिसका नाम होता है शेन पाई जब वो अपने hometown में अपने दोस्त के funeral पर वापस आता है अब इस जैसे ही वापस आता है तो इसके ओपर कुछ attack होने start होते है attack जो है वो एक परचाई है shadow है उनके दोर attack होना start होता है उनकी कुछ एक अलग ही planning होती है अब मैं ज़्यादा नहीं बताने की कोश्च करूँगा कि आपका interest इसके अंदर खराब हो जाए या फिर आपको कोई spoiler मिल जाए तो यहाँ पर जब यह वापस आता है तो same इसके ओपर चीज़ें होती है कुछ attack होते है और send by के पास एक power भी है वो काफी ज़्यादा interesting मुझे लगी और जिस तरीके से उस power का use किया गया है बहुत जबरदस्त मुझे लगा इस पूरी series के अंदर इस 25 episodes के अंदर जैसे उस power को use किया गया है बहुत बड़ी एक और character है इस anime series के अंदर जिसको अगर मैं introduce या जिसके बारे मैं बात नहीं करूँगा तो मुझे थोड़ा सा मुझे अच्छा नहीं लगेगा मुझे लगेगा है मैंने अधूरा review कर दिया उस character का नाम है उशियो देखो ये जब भी introduce होती है किसी भी मतलब episode के अंदर जादा तर यह रहती है तो यहां पर जब introduce होती है तो जिस तरीके का इसका बोला बन मतलब भोला बन और इसकी cuteने और जैसे बड़बड करती है और इसके पास भी एक power है अब उशियो भी काफी ज़्यादा एक mysterious character आपके लिए रहेगा क्यों ये कहां से है क्या है कैसे है मतलब जब आप जानोगी ना आप होशी उड़ने वाले हैं बहुत बढ़िया मुझे ये character लगा और इसके बिना इते यार series अधूरी ही रह जाती अब मतलब tension आलो मैंने आप लोगों को कोई ज़्यादा spoiler नहीं दिये है मतलब आपका interest create हो सके उतना ही मैंने बता है story को बहुत अच्छे से develop किया गया है time traveling का एक concept ये time का concept इसके अंदर use किया गया है बहुत अच्छा है साथ इसाथ series के अंदर आपको बहुत सारी dimension मतलब की friendship का, love का, horror का सच में horror जो बोल रहा हूँ ना इसमें वास्तों में आपको horror देखने को मिलने वाला है animation जिस तरीके कि इसमें create की गई अब बहुत बढ़िया है इतना कुछ आपको बहुत अच्छे से इस series के हर episode का अब आगे क्या होने वाला है अब आगे क्या होने वाले जैसे ही आप इस series को देखने बैटोगे इसका first episode आपका interest create हो जाएगा इतना मैं मतलब मैं guarantee ले सकता हूँ guarantee तो मैं ले ही सकता हूँ इसके लावा series में जितने भी character हैं उनके बारे में आपको थोड़ा बहुत बताया जाता है ताकि आप उन character से connect हो सकें और जो मुझे बहुत जादा पसंद है एनिवे series में मुझे सबसे ज़्यादा यही चीज़ें पसंद आती है कि आपको कोई भी character ऐसे सूना सा नहीं जोड़ देंगे यार यह कोन था यार यह कहां से आगए ऐसा नहीं है वो बताएंगे उसके बारे में उसकी क्या कहानी है क्या story तो वो जब आपके सामने आते हैं तो आप और ज़्यादा इससे connect होते हैं मतलब इसमें आपको fighting भी देखने को मिलेगी कहीं कहीं पर ज़्यादा नहीं है उससे ज़्यादा उमीदें मत लगाना story आपको बांद कर रखेगी चीजें कैसे हो रही है कैसे आप मतलब ठीक है ज़्यादा नहीं बताते हैं मतलब और अगर इस series की बात करूं तो बहुत ज़्यादा आपको यह series पसंद आने वाली है मुझे रेले में बहुत ज़्यादा पसंद आए हां कमियों के उपर आते हैं आप सुचेंगे यार इसमें क्या कोई कमी नहीं है बेशिक है कमी है जैसे कि अगर आप इस series के 12 या 13 एपिसोड अगर मतलब पहुंच जाते हो वहां पर तो आपको ऐसा फील होगा कि अर यह series अब कही ना कहीं repeat हो रही है वही चीज़ें हमें फिर वापस देखने को मिल रही है यह आगी नहीं बढ़ रही है थोड़ा बहुत आपको ऐसा फील होगा और शैनपाई के पा या मुझे एंडिंग लगी तो यह अगर आप series देखते हो तो मुझे नहीं लगता कि आप इसमें कहीं पर भी बहुर होगे या आपका interest इसमें कहीं खराब होगा चोटी मोटी कम्यात हैं वैसे उनको ignore कर सकते हो जैसे मैंने ignore कर दी मेरी तरफ से ही तो इस series को मैं देना चाह है नेक्स डूडियो में तब तक के लिए चाहिंद